नमस्ते। ऑनलाइन शिक्षण में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की इस कक्षा में मैं कक्षा बारहवीं की पूरक पुस्तक वितान से सिल्वर वेडिंग नामक कहानी लेकर उपस्थित हूँ। छात्रों, इस कहानी के लेखक श्री श्यामलाल जोशी जी हैं। उन्होंने इस कहानी में यह स्पष्ट किया है कि आधुनिकता की ओर बढ़ता हमारा समाज एक ओर नई नई उपलब्धियों को समेटे हुए है तो दूसरी ओर मनुष्य को मनुष्य से बनाए रखने वाले मूल्य कहीं घिसते चले गए हैं। इस कहानी में एक संस्कारी व्यक्ति का आधुनिक युग के लोगों को बदलते देखकर परेशान होना दर्शाया गया है। इसमें नई पीढ़ी और पुरानी पीढ़ी के लोगों के विचारों में व्याप्त विषमता को स्पष्ट किया गया है। कहानी में यशोधर बाबू की दुविधा का वर्णन है। यशोधर बाबू एक संस्कार संपन्न व्यक्ति हैं। उनका व्यवहार सभी के लिए उचित है, किंतु आधुनिक लोग उनके विचारों से सहमत नहीं रहते। वे दफ्तर समय पर जाया करते हैं, दफ्तर का काम भी अपनी पूरी निष्ठा के साथ निभाते हैं। देर तक दफ्तर में बैठना हो तो वे प्रसन्नचित होकर काम करते हैं। असिस्ट असिस्टेंट ग्रेड में आए एक नए लड़के चड्ढा ने यशोधर बाबू से बदतमीजी की, फिर भी बाबूजी ने उसकी धृष्टता को अनदेखा कर दिया। यशोधर बाबू ने शादी की पच्चीसवीं सालगिरह पर दफ्तर के सभी कर्मचारियों को चाय पिलाई, जो उन्हें नागवार थी। फिर भी लोगों के आग्रह पर उन्होंने ऐसा किया। यशोधर बाबू के जीवन में किशनदा का महत्व बहुत अधिक था। वह उन्हें अपने गुरु के समान मानते थे, क्योंकि जब यशोधर बाबू गांव से दिल्ली आए थे तब किशनदा ने ही उन्हें अपने यहाँ पहले तो मेस का रसोइया बनाया, फिर अपने ही दफ्तर में सरकारी नौकरी दिलाई और जीवन के हर कठिन समय में किशनदा सदैव यशोधर बाबू के साथ बने रहे। किशनदा ने विवाह नहीं किया था। जब किशनदा की मृत्यु हुई तो यशोधर बाबू ने उनके बिरादर से ही उनकी मृत्यु का कारण पूछा। उन्होंने जो हुआ होगा कहकर यह बात समाप्त कर दी, अर्थात सही कारण का किसी को कुछ पता नहीं चला। यशोधर बाबू जीवन भर किशनदा के सिद्धांत पर चलते रहे। किशनदा के जीवन में बहुत सारे उतार चढ़ाव आए। यशोधर बाबू को आधुनिक लोगों के विचार बिल्कुल ही अच्छे नहीं लगते थे और उनके विचारों को सुनकर मानना नहीं चाहते थे। जब यशोधर बाबू को कोई बात गलत लगती तो वे हमेशा समहाउ इम्प्रॉपर कहकर चुप लगा जाते। समहाउ इम्प्रॉपर का अर्थ है कुछ न कुछ गलत होना। अब हम यशोधर बाबू के परिवार की चर्चा करें।
यशोधर बाबू के परिवार में उनकी पत्नी, तीन बेटे और पुत्री हैं। उनका सबसे बड़ा बेटा भूषण विज्ञापन एजेंसी में पंद्रह सौ रुपये प्रति माह पर काम करता है। दूसरा बेटा दूसरी बार आईएएस की परीक्षा देने की तैयारी कर रहा है। तीसरा बेटा स्कॉलरशिप लेकर अमेरिका चला गया है और बेटी डॉक्टरी की पढ़ाई करना चाहती है। यशोधर बाबू पुराने विचारों वाले व्यक्ति हैं, जबकि उनका परिवार आधुनिक विचारों का समर्थक है। इसी कारण उनका अपने परिवार के साथ मतभेद बना रहता है। उनकी पत्नी भी बच्चों के साथ आधुनिक रंग में रंग चुकी थी। यशोधर बाबू चाहते थे कि उनका परिवार उनके सलाह लें, दुनियादारी की समझ लाएँ, पर बच्चे यह कहकर चुप करा देते कि जब आपको कुछ पता ही नहीं तो क्या पूछे आपसे। बाबूजी का मंदिर जाना, प्रवचन सुनना और पूजा पाठ करना परिवार को सुहाता नहीं था। बच्चे और पत्नी चाहते थे कि यशोधर बाबू पुरानी परंपराओं को छोड़कर नए युग के रीति रिवाज अपनाएँ। उदाहरण के तौर पर बच्चे घरों में सारी अत्याधुनिक चीज़ें खरीद कर ले आए, जिसमें यहाँ पर हम फ्रिज देख सकते हैं। आज के लोगों के लिए यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण सामग्री है, लेकिन जो लोग पुरानी विचारधारा के होते हैं उन्हें इन सभी चीज़ों से, उपकरण से बिल्कुल ही प्रेम लगाव नहीं है, उन्हें यह बेकार की वस्तु मानते हैं। फ्रिज को देखकर यशोधर बाबू का मानना था कि यह एक ऐसी वस्तु है जिसे पैसे लगाकर लोग खरीदते हैं और इसमें बासी खाना रखते हैं और दूसरे दिन खाते हैं। एक तो वह स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी उचित नहीं है, दूसरे इसे वह केवल दिखावा और आधुनिकता के नाम पर किए गए पैसे की बर्बादी है। कहानी में बच्चे उनकी सिल्वर वेडिंग मनाते हैं। जैसा कि आज हम जानते हैं कि आज यह प्रचलन है, आज मैरिज डे, बर्थडे, कई सारे ऐसे उत्सव हैं जो परिवार में मनाए जाते हैं। इसी प्रकार यशोधर बाबू के बच्चों ने भी निर्णय लिया कि हम उनका सिल्वर वेडिंग मनाएँगे। बाबूजी को पता ही ना था उनके घर पर उनकी शादी की पच्चीसवीं सालगिरह की पार्टी चल रही है। यशोधर बाबू पार्टी इत्यादि से प्रसन्न नहीं रहते थे, पर उन्हें इस बात की कहीं ना कहीं खुशी भी थी कि जिस अनाथ के जन्मदिन पर आज तक लड्डू भी नहीं आए, उसी की शादी की सालगिरह की पार्टी बहुत ही आधुनिक रिवाजों के साथ मनाई जा रही है। उन्होंने ना चाहते हुए भी अपने पत्नी के साथ पार्टी का केक काट दिया। उनके बड़े बेटे भूषण ने उन्हें ऊनी ड्रेसिंग गाउन उपहार में दिया और कहा कि अब आप सवेरे दूध लेने जाएँ तो इसे अवश्य पहन कर जाएँ।
यह बात सुनते ही उनकी आँखों की कोर से आँसू की बूंदें टपकने लगी, क्योंकि वे चाहते थे कि उनके बच्चे अब घर की सभी जिम्मेदारियों का भार अपने ऊपर लें। लेकिन बेटे ने नया गाउन देते हुए भी दूध लाने की ज़िम्मेदारी उनके कंधों पर डाल दी। गाउन पहनकर यशोधर बाबू को लगता था कि उनके अंगों में किशंदा उतर आए हैं। यह कहानी नई पीढ़ी और पुरानी पीढ़ी के लोगों के विचारों एवं व्यवहारों में आए परिवर्तन को दर्शाती है। यशोधर बाबू चाहते थे कि बच्चे पूरी तरीके से सामाजिक नियमों का पालन करें, फिजूल खर्ची ना करें, दिखावा ना करें, अपनी सभ्यता और संस्कृति से जुड़े रहें, बड़ों का सम्मान करें, लेकिन हर बार उन्हें परिवार से केवल ही केवल उपेक्षा मिलती है। तो सिल्वर वेडिंग एक ऐसी कहानी है जिसे हम आज अपने समाज में प्रत्यक्ष रूप से देख रहे हैं, झेल रहे हैं। नई पीढ़ी अपनी पुरानी पीढ़ी को ना तो उचित सम्मान देती है, ना ही उनके बातों पर वह अमल करना चाहती है, जिससे परिवार में निराशा, हताशा, कुंठा आदि की भावना आ रही है। तो इस पाठ के आधार पर निष्कर्ष रूप से हम यह कह सकते हैं कि केवल हम युवा पीढ़ी को ही इसके लिए दोषी नहीं मान सकते हैं। हमारी जो पहली पीढ़ी है उन्हें भी समझना होगा, उन्हें भी प्रयास करना होगा कि नई पीढ़ी के साथ सामंजस्य बनाएँ, और नई पीढ़ी को भी यह बात ध्यान में रखना होगा कि वह अपने माता-पिता या अपने बड़ों के विचारों को समझें और उनके साथ सामंजस्य बनाने की कोशिश करें। यदि दोनों तरफ से प्रयास होगी तो निश्चित तौर में समाज में, परिवार में एक सामंजस्य की स्थिति स्थापित होगी, परिवार में खुशियाँ आएँगी, सम्मति आएगी और निश्चित तौर पर वह परिवार प्रगति के मार्ग पर अग्रसर होगा। तो यहाँ पर मैंने आपको सिल्वर वेडिंग की कहानी संक्षेप रूप से पढ़ाई है, बताई है। मुझे उम्मीद है कि आप इसके कथ्य को भली भांति समझ गए होंगे और विस्तृत रूप से आप कहानी को पढ़ सकते हैं। धन्यवाद।